वैसे विद्यार्थियों के लिए फ्री ऑनलाइन क्लास चला रहा हूं जो class 11 और 12 में पढ़ते हैं और RS Aggarwal NCERT maths book को पूरी तरह से बनाना चाहते हैं। आपको
वो इस प्रकार रहेगा कि आज हम लोग यूनियन इंटरसेक्शन का डेफिनेशन देखेंगे और इससे रिलेटेड प्रॉब्लम को बनाएंगे इस वीडियो में। डिसजॉइंट सेट क्या होता है, इंटरसेक्टिंग सेट क्या होता है, सिमेट्रिक डिफरेंस क्या होता है, कंप्लीमेंट क्या होता है और बहुत सारे प्रॉपर्टी को हम लोग इस चैनल के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से आज हम लोग देखने जा रहे हैं। और RS Aggarwal का जो एक्सरसाइज है आपका वन डी, उसके भी कुछ प्रॉब्लम को हम इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो चलिए बच्चों, यह वीडियो मैं शुरू करता हूं और उम्मीद है कि आप लोगों को यह पसंद आएगी। तो सबसे पहला हम लोग जानें इसमें आपका यूनियन ऑफ सेट्स क्या होता है। यूनियन ऑफ सेट्स क्या होता है? तो यूनियन ऑफ सेट जो होता है यह आपका सेट के ऑपरेशंस में आता है। ऑपरेशंस ऑफ सेट हम लोग इसको कह सकते हैं, ऑपरेशन ऑफ सेट्स कह सकते हैं। तो यूनियन किसको कहेंगे? The union of union of set A and B and B is denoted by A union B, इस तरह से हम लोग डिनोट करते हैं। Is the set of all those elements elements which are either in A either in A or in B or in both A and B। अब क्या होता है कि यूनियन जो हम लोग लेते हैं उसमें वैसे सब एलिमेंट को ही लेते हैं जो कि या तो ए में हो, या तो बी में हो, या तो दोनों में हो। अब इसको एग्जाम्पल के सहायता से हम लोग और भी समझेंगे। मैथमेटिकली इसे हम लोग किस तरह से एक्सप्रेस कर सकते हैं, इसको आप देखिए कि इसमें जितने भी एलिमेंट लेते हैं एक्स, एक्स जो होता है यह ए का एलिमेंट हो या नहीं तो एक्स बी का एलिमेंट हो, इस तरह का कलेक्शन हम करते हैं ए यूनियन बी में। उसके बाद एक चीज़ जानिए कि अगर एक्स जो है एलिमेंट होगा ए यूनियन बी का, तो निश्चित रूप से एक्स जो है या तो ए का एलिमेंट होना चाहिए या नहीं तो एक्स जो है आपका बी का एलिमेंट होना चाहिए। तो बच्चों एक बात तो हम समझ गए कि इसे मैथमेटिकली किस तरह से एक्सप्रेस किया जाता है। और एक महत्वपूर्ण बात जो है, जो सभी बच्चों को ध्यान में रखना चाहिए कि मान लीजिए कि कोई एक ऐसा एलिमेंट है जो कि ए यूनियन बी में जो है एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, तो अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन कि एक्स का स्थान ए यूनियन बी में तभी आएगा जब वो या तो ए में हो या तो बी में हो, और इसमें x का स्थान आया ही नहीं, तो निश्चित रूप से x ऐसा एलिमेंट है जो कि a में भी नहीं है और यह निश्चित रूप से b में भी नहीं है। तो मेरे प्यारे बच्चों, जब x not belongs to A union B लिखते हैं हम लोग, तो उसमें x not belongs to A और and x does not belongs to B, इस तरह से हमें एक्सप्रेस करना पड़ता है। और यहाँ पर हम लोग एंड वर्ड का यूज करते हैं और एलिमेंट होने के कंडीशन में हम लोग और वर्ड का यूज करते हैं। इससे रिलेटेड प्रॉब्लम को हम बनाने से पहले मैं आपको यह भी बता दूं कि दूसरा जो होता है इंटरसेक्शन, यह क्या होता है, इंटरसेक्शन ऑफ सेट्स क्या होता है। तो the intersection, intersection of sets A and B denoted by, denoted by A intersection B, इस तरह से डिनोट किया जाता है। और यह कैसा सेट होता है, is a set of all elements which are, which are common to both, both A and B। अब क्या होता है कि वैसे ही एलिमेंट का ए इंटरसेक्शन बी में हम सिलेक्शन करते हैं जो कि दोनों में कॉमन होता है, ए में भी हो और बी में भी हो। इसको मैथमेटिकली हम लोग किस तरह से एक्सप्रेस करते हैं, इस पर जरा सा ध्यान देंगे। यह x जो है एलिमेंट ए का भी होना चाहिए और x जो है एलिमेंट बी का भी होना चाहिए। तो ध्यान रहे बच्चों, यह जो है आपका एंड से जोड़ा हुआ है। अब यदि क्या कहते हैं, इसको समझने के लिए मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ। आपके अगर टीचर्स कहते हैं कि राम या श्याम है ना, कम हियर, या तो राम या तो श्याम, तो दोनों में से कोई एक पहले पहुंच जाएगा तो टीचर का काम अपना फुलफिल हो जाएगा, काम वो अपना उनका काम हो जाएगा, किसी एक से काम हो जाएगा। अगर आपके <coughs> टीचर बोलते हैं राम एंड श्याम बोलते हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ कि राम और श्याम दोनों को आना होगा। वही बात यहाँ हो जाता है कि अगर A belongs to X belongs to A लिखा रहे और X belongs to B लिखा रहे, तो इसका मतलब हुआ कि यह दोनों में अगर X होगा तभी यह X A intersection B का एलिमेंट होगा। अब इसमें एलिमेंट की प्रॉपर्टी क्या होती है कि अगर x belongs to A intersection B है तो इसका मतलब तो समझ ही गए आप लोग, x belongs to A होना चाहिए और x belongs to B भी होना चाहिए। अब यदि x does not belongs to A intersection B है, अब इस पे हम लोग विचार करें तो यहाँ पर देखिए A intersection B में आने के लिए उसको A और B का दोनों का एलिमेंट होना चाहिए। अगर x हमारा A में भी बिलोंग नहीं कर रहा हो तो भी x element A intersection B में अलाउ नहीं है। अगर इस तरह का भी कंडीशन आ जाता हो कि या, या तो वह B में बिलोंग नहीं करता, इसको हम हटा के सिर्फ सोचते हैं कि B में बिलोंग नहीं कर रहा है, है ना, इसको हटा दीजिए और तब इस पे सोचिए कि यह x element जो है B में बिलोंग नहीं कर रहा है तो भी यह A intersection B में नहीं आ सकता है। अगर यह x A में बिलोंग नहीं कर रहा है तो भी यह इसमें नहीं आ सकता है, यानी कि, कि दोनों में से कोई एक एक्टिव रहे तो वह एलिमेंट इसका नहीं होता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि अगर यह एलिमेंट नहीं होता है तो यहाँ पर यह जोड़ा जाता है किससे, और से यह जुटता है। तो उम्मीद है कि आप लोगों को यह समझ में आ गया होगा। तो इससे रिलेटेड प्रॉब्लम बनाने के पहले हम लोग एक दो छोटी बात और भी देख लेते हैं। वो क्या है कि नोट में इसको लिख देते हैं, आप लोग इसे भी नोट कर लेंगे, नोट करके ही लिखेंगे कि the union of union of n sets A one, A two, A three और यह ए एन, एन सेट आपको दिया गया है। तो यूनियन को किस तरह से डिनोट करते हैं, तो डिनोटेड बाय A one union, A two union, A three union, इस तरह से हम लोग डिनोट करते हैं। और इसको शॉर्ट में हम लोग इस तरह से भी लिख सकते हैं, यूनियन एन का वैल्यू आई से लेकर एन तक और यह ए आई, इसको शॉर्ट में हम इस तरह से भी डिनोट करते हैं। इसकी ज़रूरत हमें आगे पड़ सकती है, इसीलिए ध्यान रखेंगे। और दूसरा यह रख लीजिए कि the intersection, intersection of N sets, N sets A one, A two, A three, है ना, और उसके बाद A N is denoted by, इसको हम लोग किससे डिनोट करते हैं, A one intersection, A two intersection, A three intersection, इस तरह से हम लोग डिनोट करते हैं। इसको शॉर्ट में हम लोग इस तरह से डिनोट करते हैं, इंटरसेक्शन एक बड़ा सा ले लेंगे और आई का वैल्यू, एन का वैल्यू वन से लेकर आई का वैल्यू, सॉरी आई का वैल्यू जो है वन से लेकर एन तक, वन से लेकर एन तक, और यह ए आई लिख देंगे। माफ़ कीजिएगा बच्चों, यहाँ भी सुधार लीजिएगा, आई इक्वल टू वन से लेकर एन तक, आई इक्वल टू वन से लेकर एन तक, और इसको ए आई, आई का वैल्यू वन रखें, आई का वैल्यू टू रखते हैं, फिर आई का वैल्यू थ्री रखते हैं, इस तरह से काउंटिंग करते हुए आई का वैल्यू एन तक रखते हैं। इसका मतलब ये होता है। अब इससे रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो चलिए हम लोग एक्सरसाइज में चलते हैं, वन डी में चलते हैं। वन डी आर एस Aggarwal में पहला ही क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि यह आपका दिया गया है, क्या दिया गया है कि ए सेट आपका दिया गया है A B C D E F, इस तरह से दिया गया है, और बी जो आपका दिया गया है यह आपका है सी ई जी और एच दिया गया है, और सी जो दिया गया है आपका ए ई और एम और एन दिया गया है। तो यहाँ पर आपको जैसे फाइंड करना है पहला नंबर ए यूनियन बी। तो देखिए बच्चों, ए का जो वैल्यू है वो सारे एलिमेंट को हम लिखते हैं, है ना, इसमें हम डिटेल में लिखते हैं, और यूनियन में बी के साथ सी ई और जी और यह एच, है ना। अब इस दोनों में देखा जाए कि कौन-कौन से एलिमेंट ए यूनियन बी में आने वाले हैं, तो ए यूनियन बी में एलिमेंट वही सब आता है जो आइदर इन ए और इन बी और इन बोथ।
जो कि ए में भी हो, बी में भी हो, या तो बी में हो या नहीं तो दोनों में हो। तो ए भाई इसमें है, बी भी ले लेंगे, सी देखिए यहाँ पर सी जो है आपका दोनों में है, वह भी एलिमेंट आएगा, फिर डी आ जाएगा, फिर ई आ जाएगा, फिर एफ भी आ जाएगा। एफ तक तो ठीक है यहाँ पर। अब देखिए जी और एच जो है आपका बी में है, तो इसे भी हम लोग कलेक्ट कर लेते हैं। इस तरह से हम निकाल सकते हैं ए यूनियन बी को निकाल सकते हैं। जैसे मान लीजिए बच्चों आपको दिया गया है ए यूनियन सी दिया गया है, तो ए में कौन कौन से एलिमेंट हैं, A B C D E और एफ। उसके बाद सी में एलिमेंट हैं ए ई एम और एन, ये दिया गया है। यूनियन के डेफिनेशन में क्या होता है कि यह तो एलिमेंट ए में हो, है ना, इसका मतलब ए का सारा एलिमेंट आएगा ही, या तो एलिमेंट बी में हो। देखिए ए जो है दोनों में कॉमन है, ई जो है आपका दोनों में कॉमन है, उसको भी लेना है, सिर्फ एक बार लेना है, ये नहीं कि दो बार ले लेंगे। उसके बाद यह एम और एन जो है यह सी का एलिमेंट है, तो इस तरह का जो कलेक्शन होगा आपका ए यूनियन सी हो जाएगा। अब यहीं पर दूसरा तीसरा नंबर अगर ये देख सकते हैं A C intersection A, C intersection A है। सी इंटरसेक्शन ए को निकालने के लिए हम सी सेट को लिख देते हैं और ए सेट को भी लिखते हैं। अब देखना है क्या है कि इस दोनों में कॉमन एलिमेंट कौन सा है। कॉमन कहने का मतलब हुआ कि ऐसे कौन-कौन से एलिमेंट हैं जो कि दोनों में हैं। तो ऐसे हम क्या देख रहे हैं कि ए जो है दोनों में है, उसके बाद आपका ई एक ऐसा एलिमेंट है जो दोनों में है। तो इस स्थिति में हम कह सकते हैं कि ए सी इंटरसेक्शन ए का जो एलिमेंट है ए ई है, और यह ए इंटरसेक्शन सी भी लिखते हैं तो कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि इंटरसेक्शन जो होता है कम्यूटेटिव लॉ को होल्ड करता है। इसके बाद यदि हमको बी इंटरसेक्शन ए निकालना हो, B intersection C, B intersection C निकालना हो, तो बी जो एलिमेंट बी सेट में एलिमेंट आपका देख रहे हैं, आप अपनी बुक में देख सकते हैं सी ई ए जी और एच है, और इसका इंटरसेक्शन आपका सी के साथ, तो ए ई एम और एन इस तरह से हम लोग लिखते हैं। अब इस दोनों में हमको देखना है कि कॉमन कौन-कौन से हैं। कॉमन कहने का मतलब कि ऐसे एलिमेंट जो कि दोनों में मौजूद हो। तो बच्चों हम सिर्फ देख पा रहे हैं कि ई ही एक ऐसा एलिमेंट है जो दोनों में है। तो इस तरह से बी इंटरसेक्शन सी जो है हमारा सिर्फ ये एक सेट होगा जिसमें एलिमेंट ई मौजूद रहेंगे।
तो उम्मीद है कि इंटरसेक्शन और यूनियन के बारे में आप लोग ठीक तरह से जान गए होंगे। और भी प्रॉब्लम हम एक्सरसाइज वन डी का आगे बनाएंगे जब एक्सरसाइज में जाएंगे। तो फिलहाल हम लोग देखें, इसको आगे देखते हैं कि डिसजॉइंट सेट क्या होता है और इंटरसेक्टिंग सेट क्या होता है। तो डिसजॉइंट सेट, डिसजॉइंट सेट किसको हम लोग कहते हैं? तो डिसजॉइंट सेट कब होता है कि two sets A and B are said to be to be disjoint if A intersection B equal to phi. It means कि A और B में कोई भी एलिमेंट नहीं हो। जैसे मान लीजिए कि A आपका वन टू थ्री है और B जो है आपका फोर फाइव सिक्स है। तो इस कंडीशन में हम क्या देख रहे हैं कि अगर A intersection B निकालें तो कोई भी एलिमेंट ऐसा नहीं है जो कि दोनों में मौजूद हो। तो इसलिए यह जो सेट बनेगा एक इम्प्टी सेट बन जाएगा। इम्प्टी सेट को ही शॉर्ट में हम लोग डिनोट करते हैं फाई से। इसके बाद आगे हम लोग जाने कि इंटरसेक्टिंग सेट क्या होता है, इंटरसेक्टिंग सेट्स क्या होता है। तो इंटरसेक्टिंग हम लोग किसको कह सकते हैं कि two sets A and B are said to be be intersecting intersecting if A intersection B not equal to phi. यानी कि A और B में कुछ न कुछ एलिमेंट ऐसे हैं जो कि कॉमन हो। जैसे मान लीजिए कि A में हमारा वन टू थ्री एलिमेंट है और B में हमारा थ्री फोर और फाइव। तो बच्चों इस दोनों में देखिए कॉमन एलिमेंट कौन सा है आपका, थ्री है कॉमन एलिमेंट, यानी कि थ्री एक ऐसा एलिमेंट है जो कि दोनों सेट में मौजूद है। अतः A intersection B अगर हम निकालते हैं तो यह एक ऐसा सेट बनता है जिसमें एलिमेंट थ्री मौजूद होते हैं। अत इसको जो है हम फाई के बराबर नहीं कह सकते हैं क्योंकि यह इम्प्टी नहीं है, कम से कम एक एलिमेंट है या तो सिंगलटन सेट है। तो इस तरह से हम लोग इंटरसेक्टिंग सेट और डिसजॉइंट सेट को हम लोग समझ सकते हैं। इसके बाद हम लोग ये जाने कि डिफरेंस ऑफ सेट क्या होता है।
डिफरेंस ऑफ सेट्स क्या होता है। तो इसके बारे में कह सकते हैं कि for any sets A and B their difference A minus B is defined as defined as तो A minus B को हम लोग किस तरह से डिफाइन करते हैं, देखिए x such that x और यह x belongs to A and x does not belongs to B। तो इसको मैथमेटिकली हम इस तरह से एक्सप्रेस कर सकते हैं। अब, अब यदि ऐसा हो कि x जो है एलिमेंट है a माइनस बी का, तो इससे क्या मतलब निकलता है? मतलब निकलता है कि x जो है a का एलिमेंट होगा और x जो है एलिमेंट b का नहीं होगा। अब यदि इसको हम अगर ऐसे लिख दें b माइनस ए लिख दें, तो इसका मतलब क्या हुआ कि x जो है b का अब एलिमेंट होगा लेकिन यह x जो है a का एलिमेंट नहीं होगा। तो इसके सपोर्ट में मैं एग्जाम्पल देता हूं आपको कि मान लीजिए कि सेट वन में वन टू थ्री और फोर फाइव इस तरह से एलिमेंट हैं। अब बी में जो है थ्री सेवन एट फाइव ये सारे एलिमेंट हैं। अब देखिए कि a माइनस बी हम लोग करें तो वन टू थ्री फोर फाइव को लिख दिए। अब माइनस करते हैं थ्री से थ्री फाइव सेवन और एट को माइनस किए। तो देखिए माइनस में क्या होता है कि यह फाइव जो है इसमें भी है इसमें भी है, तो ये माइनस को घटा दिया। थ्री इसमें भी है और थ्री इसमें भी है, तो जो जो एलिमेंट कॉमन था उसको हम हटा दिए। उसके बाद ए का जो भी एलिमेंट बच गया वन टू और फोर, इसको हम लोग ले लिए। अब यहाँ पर देखिए कि वन जो है ए का एलिमेंट है, बी का नहीं है, ए का है और बी का नहीं है। फिर टू जो है ए का एलिमेंट है, बी का नहीं है, देख सकते हैं। अब फोर जो है आपका ए का एलिमेंट है, अब बी का नहीं है, बी का नहीं है। इस तरह से वैसे ही एलिमेंट जो जो वैसे ही एलिमेंट को हम लेते हैं जो कि ए में हो और बी में नहीं हो। तो अब जैसे क्या कहते हैं, इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, जो भी कॉमन एलिमेंट होगा सबसे पहले उसको हटा देंगे क्योंकि वह जो है बी में मौजूद है। उसके बाद बी में जो भी एलिमेंट बच गए उसको तो हमें लेना ही नहीं है। अब इसी का हम उल्टा कर दें कि बी माइनस ए कर दें हम, तो पहले बी को लिखेंगे थ्री फाइव सेवन एट लिखें और इसके साथ हम माइनस करते हैं वन टू थ्री फोर और फाइव को। तो बच्चों सेम चीज़ है कि अब जो है बी में बी का एलिमेंट ही यहाँ पर आएगा, सिर्फ थ्री नहीं आएगा, थ्री चूँकि ए में है, और फाइव भी नहीं आएगा चूँकि फाइव आपका ए में है। यहाँ पर सिर्फ बी का एलिमेंट एक सेवन और एट आ जाएगा। तो देखिए इसको आप मिला के कि बी माइनस ए कहने का मतलब कि एलिमेंट बी का हो ए का नहीं हो, वही बात है, सेवन बी का है ए का नहीं है, एट जो है बी का है, एट बी का एलिमेंट है लेकिन ए का एलिमेंट नहीं है। इस तरह से हम लोग डिफरेंस निकाल सकते हैं। इसके बाद हम लोग जान लेते हैं कि symmetric difference of two sets क्या होता है। Symmetric difference of two sets, symmetric difference of two sets ये किसको कहते हैं हम लोग? तो the symmetric difference of two sets A and B denoted by denoted by A symmetric difference B। तो बच्चों यहाँ ध्यान देंगे, यह जो है ए, ये ट्रायंगल लिखा हुआ है, इस तरह से छोटा सा ट्रायंगल का सिंबल यहाँ पे डाला गया है, इस तरह से डिनोट करते हैं। इज डिफाइंड एज, किस तरह से डिफाइंड किया जाता है, ए साइमेट्रिक बी को हम लोग डिफाइन करते हैं ए माइनस बी और यूनियन बी माइनस ए। तो उम्मीद है कि आपको यह समझ में आ गया होगा। पहले क्या करना है, ए माइनस बी को निकाल लेना है, फिर बी माइनस ए को निकाल लेना है, फिर दोनों का यूनियन कर देना है। जैसा कि अभी एग्जाम्पल लिए, ए का हम लोग क्या लिए, वन टू थ्री फोर और फाइव लेते लिए हैं। अब बी को क्या लिए हम लोग, थ्री फाइव सेवन और एट। अभी तुरंत ए माइनस बी हमने निकाला, कितना निकला आपका वन टू फोर, और बी माइनस ए हम लोग निकाले हैं जिसमें सेवन और एट एलिमेंट आया है। अब ए माइनस बी और यह यूनियन बी माइनस ए किसको हम लोग कहते हैं, ए सिमेट्रिक बी को कहते हैं। इसका वैल्यू जो है निकालने के लिए दोनों को चलिए लिख लेते हैं हम लोग, सेवन और एट। अब देखिए इसका यूनियन वन टू फोर सेवन और एट, इस तरह से यह आपका निकल जाता है, ए सिमेट्रिक बी निकल जाता है। उम्मीद है कि आप लोगों को यह पसंद या समझ में आया होगा बच्चों। अगर नहीं समझने में दिक्कत होती है तो इस वीडियो को ध्यान से देखें तो आप लोगों को यह भी समझ में आ जाएगा। इसके बाद हम लोग जानते हैं कंप्लीमेंट ऑफ सेट क्या होता है। कंप्लीमेंट ऑफ सेट क्या होता है, तो कंप्लीमेंट ऑफ सेट निकालने के लिए हम लोग को जानना पड़ेगा यूनिवर्सल सेट, यूनिवर्सल सेट जानना होगा। तो बच्चों पिछले क्लास में हमने यूनिवर्सल सेट के बारे में आपको बताया कि यूनिवर्सल सेट जो होता है super set of all those set which is taken under consideration, मतलब कि जितने भी सेट्स हैं आपने कंसिडरेशन में लिया हुआ है आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करने में यूज कर रहे हैं, उस सब का सुपर सेट जो होता है, यानी कि सभी सेट के एलिमेंट को कंटेन करने वाला एक सेट जो होता है उसको हम लोग यूनिवर्सल सेट कहते हैं। तो इसको हम डिफाइन कैसे कर सकते हैं, तो लेते हैं, चलिए let U be the universal set, universal set लेते हैं, and let A subset universal set, universal set का सबसेट होगा ही। Then the complement of complement of A is denoted by denoted by A dash, है ना, और यू माइनस ए, इस तरह से डिनोट करते हैं हम लोग। तो एंड डिफाइंड बाय या given by given by A dash equal to A dash equal to U minus A. क्या लिख सकते हैं हम लोग, यू माइनस ए, और इसको हम लिख सकते हैं x belongs to U such that x does not belongs to A. तो अब यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल लेके इसको समझेंगे। जैसे मान लीजिए कि you universal set है आपका, इसमें one two three four five six seven eight nine और टेन इतने सारे एलिमेंट हैं, और ए एक सेट है जिसमें एक दो तीन चार पाँच छः ये सारे एलिमेंट हैं। अब हमको निकालना क्या है, ए डैश निकालना है। तो ए डैश निकालने के लिए हम क्या करेंगे, you minus ए करेंगे। यू में देखिए बच्चों एक से लेके दस तक एलिमेंट हैं, तो you minus ए का मतलब हुआ कि यू का वो सब एलिमेंट लेना है जो कि ए में नहीं हो। तो ए में कौन कौन सा है, one two three four five six है। वन को नहीं लेना है, टू को नहीं लेना है, फोर को, फाइव को, सिक्स को, ये सबको नहीं लेना है। लेना किसको किसको है, तो सेवन एट नाइन और टेन को लेना है। तो इस तरह से हमारा ए कम्प्लीमेंट निकल जाता है। और हमेशा यहाँ पे ध्यान रखिए कि अगर ए इंटरसेक्शन ए कम्प्लीमेंट हम करते हैं, ध्यान देने वाली बात है, ए का इंटरसेक्शन हम किए हैं ए कम्प्लीमेंट के साथ, तो देखिए बच्चों ए और ए डैश में कोई भी एलिमेंट कॉमन नहीं है आपका, तो यह जो वैल्यू आता है आपका फाई आता है, जिसको हम लोग डिसजॉइंट सेट कहते हैं। तो यहाँ पर नोट कर लेने वाली बात है, A and A dash must be disjoint, disjoint sets, है ना। ए और ए डैश क्या है आपका, डिसजॉइंट सेट है। अब यहाँ पर एक चीज़ हम और यहीं पे सीखते हैं कि अगर ए डैश हमने निकाला और फिर इसका डैश हम निकालें, है ना, ए डैश हमने निकाला फिर इसका ए डैश निकालें, तो चलिए इसको हम नेक्स्ट पेज में देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। तो यह जो है आपका ए डैश का डैश निकालने, यानी कि u माइनस ए डैश करेंगे। जैसा कि आप जान ही रहे हैं u में जो है कितने एलिमेंट हैं आपका, दस तक एलिमेंट है, यह दस तक एलिमेंट हमने लिख दिया। अब थोड़ा सा पीछे पेज पलट के हम लोग देख लेते हैं कि ए डैश में कौन कौन से एलिमेंट है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ए डैश में हमारा कौन कौन सा एलिमेंट है बच्चों, सेवन एट नाइन टेन। तो इसको हम यहाँ पे लिखते हैं सेवन एट नाइन टेन। तो डिफरेंस क्या कहता है, डिफरेंस का डेफिनेशन, तो वैसा ही एलिमेंट को कलेक्ट करना है यू से जो कि आपका ए डैश में नहीं हो।
तो यहाँ पर सेवन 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 है इसमें तो सेवन नहीं लेंगे, एट है इसमें, एट इसमें है तो एट को भी नहीं लेंगे, नाइन है इसमें तो नाइन को भी नहीं लेंगे, टेन इसमें है तो टेन से भी दुश्मनी है। इस तरह से आपका वन टू थ्री फोर और फाइव और सिक्स सिर्फ बच जाता है। तो यह one two three four five six जो है आपका क्या है, ए ही है। तो इस तरह से एक रिजल्ट आप लोग याद रखें। क्या क्या याद रखना है आपको इसमें कि अगर ए का इंटरसेक्शन ए डैश के साथ करें तो यह इम्प्टी आता है। अगर ए का यूनियन हम ए डैश के साथ करें तो यह पूरा सेट आ जाएगा, चूँकि ए में जो भी एलिमेंट है और वो एलिमेंट जो है आपका यू में मौजूद है और ए डैश जो भी बच जाता है एलिमेंट वो सारे ए डैश में है, वह बचा हुआ कौन सा एलिमेंट है, यू का बचा हुआ है। इस तरह से ए यूनियन ए डैश को हम यू लिखते हैं। अगर ए डैश का डैश कर दें तो इसको हम लोग ए कहते हैं। डैश कहने का मतलब ए का कंप्लीमेंट का कंप्लीमेंट अगर कर दें तो यह हमको ए प्राप्त होता है। इस तरह से यहाँ तक आप इस तीन रिजल्ट को ठीक तरह से रिमाइंड कर लें। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं और कुछ रिजल्ट्स को समझने की कोशिश करते हैं। यदि आपका दिया रहे कि कंप्लीमेंट ऑफ यू, यू का कंप्लीमेंट, तो यू माइनस यू हो जाएगा, तो यह यू माइनस यू करेंगे तो फाई हो जाएगा। इसलिए आप ध्यान रखिए कि यू डैश जो होता है वह फाई होता है आपका, है ना। अब यदि फाई डैश हम लेते हैं तो यह आपका क्या हो जाता है, यू माइनस फाई होता है। यू में इम्प्टी को माइनस किए तो बच गया आपका यू ही। इस तरह से फाई का कंप्लीमेंट जो होगा यह यू हो जाएगा बच्चों। इसके बाद आप लोगों को बताया ही गया ये रिजल्ट, ये रिजल्ट और ये सब, ये जो आपका दो रिजल्ट और ये आपका तीन रिजल्ट, इस सारे रिजल्ट को आप लोग ठीक तरह से समझ के रखें, ये आपको आगे काम देने वाला है। तो इसके बाद हम अगले वीडियो में सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज वन डी के सारे टाइप के प्रॉब्लम को। और मैं अंत में एक बार बता दूं कि यह चैनल वैसे ही बच्चों के लिए वैसे ही बच्चों के लिए उपयोगी है और लाभदायक हैं जो बच्चे RS Aggarwal के Maths की बुक बनाते हैं या एनसीईआरटी को भी साथ लेकर चलते हैं। तो इसमें इस दोनों चैप्टर, दोनों बुक्स के सारे टाइप के प्रॉब्लम को आप लोगों को बताया जाएगा। तो उम्मीद है कि अगला वीडियो भी आप लोग अवश्य देखें। एक्सरसाइज वन डी के इम्पोर्टेंट सब प्रॉब्लम्स को देखने के लिए आगे का वीडियो आप लोग अवश्य देखें। धन्यवाद।